Hello students, good afternoon and welcome my science period. Last period, uh, you can write now uh, latest answers in question number 8. Okay, ये सभी एक्सरसाइज मैंने आपको सेंड की है और इस चैप्टर को भी एक्सप्लेन किया है। I hope आपने सभी एक्सरसाइज नीट एंड क्लीन लिखी होगी। ओके, तो इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ जा रहे हैं और नेक्स्ट चैप्टर है हमारा safety first, मतलब अपनी जो सुरक्षा होती है ये सुरक्षा आपको सबसे पहले करनी है। ओके, तो safety first बहुत ही इजी चैप्टर है, ध्यान में रखना। Some of the learning objectives in this chapter, that is the safety at home, मतलब हम अपने घर में किस तरीके से सुरक्षित रह सकते हैं या फिर हम अपने घर में किस तरीके से अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। उसके बाद है सेफ्टी आउटसाइड होम, जब हम घर के बाहर चले जाते हैं तब आउटसाइड में हम किस तरीके से अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। और उसके बाद है फर्स्ट एड, यानी प्राथमिक चिकित्सा। ओके, ये ये भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है। So think and discuss. Think of one incident when you got hurt. Now think why it had happened and what you could have done to avoid hurting yourself. कि किसी घटना पर विचार करें कि आपको अगर कहीं पे चोट लगी है तो वो क्यों लगी है। ओके, मतलब चोट ना लगे ऐसा कुछ आप पहले कर सकते थे क्या, ये आप सोच विचार करके देख सकते हैं। ओके, मतलब हमें हर्ट ना हो या फिर किसी दूसरों को हर्ट ना हो, ऐसे किसी इंसिडेंट पे आपको सोच विचार करना है। ओके, अभी हम सीधे से हम अपने चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं। Safety means protection. Okay, safety means protection from danger, risk और इंजुरी। ओके, सेफ्टी मतलब हमें खुद की सुरक्षा करनी है, खुद को प्रोटेक्ट करना है, किससे, डेंजर, रिस्क और इंजुरी से। Okay, you can stay safe if you think carefully before you do anything. मतलब जो कुछ भी हम कर रहे हैं वो करने से पहले आपको अपनी सुरक्षा के बारे में भी सोचना है। ओके, मतलब you can stay safe if you think carefully before you do anything. मतलब आप जो कुछ भी कर रहे हैं उसमें आपकी सुरक्षा किस तरीके से होगी। ओके, जो कुछ भी कर रहे हैं आपकी सुरक्षा किस तरीके से होगी ये भी आपको यहाँ पे डिसाइड करना है। Most accidents happen due to carelessness. मतलब ज़्यादातर एक्सीडेंट जो होते हैं ये ज़्यादातर एक्सीडेंट्स केयरलेसनेस की वजह से होते हैं। मतलब हम अपनी केयर नहीं करते हैं, इसलिए मोस्ट एक्सीडेंट्स केयरलेसनेस की वजह से है, होते हैं। ओके, मतलब इसकी तरफ हम ध्यान नहीं देते, इसलिए मोस्ट ज़्यादातर एक्सीडेंट्स होते हैं। ये भी बात ध्यान में रखनी है। एक्सीडेंट्स कैन कॉज पेन, मतलब एक्सीडेंट जो होंगे वो आपको दर्द तो देंगे ही। Okay, pain, injury and damage to our body, मतलब एक्सीडेंट जब होगा तो एक्सीडेंट में आपको इन सभी को फॉलो करना पड़ेगा। ओके, इनका सामना आपको करना पड़ेगा। आपको पेन होगा, इंजुरी होगी, या फिर आपकी बॉडी का कोई पार्ट डैमेज होगा। Okay, in case of minor accidents like cuts, समझो कि कहीं पे कट्स लगाए, wounds and insect bites, okay, या फिर इंसेक्ट ने बाइट किया है, the person can be given first aid, तो उस पर्सन को सबसे पहले आपको फर्स्ट एड भी देना ज़रूरी है। ओके, उस इंसान को फर्स्ट एड भी देना ज़रूरी है, मतलब कि कहीं पे कट्स लगा है, चाकू से समझो, कई चीज़ से समझो, wounds and insect bites, the person can be given first aid, तो उसको सबसे पहले फर्स्ट एड मिलना बहुत ज़रूरी होता है। Okay, try it out, write the uses of the items mention below. Okay, आप इसको ट्राई कीजिए कि, अ, इनका यूजेस क्या है। ओके, जैसे सोप है, बैंड एड है, कॉटन है, एंटीसेप्टिक लोशन है, इनका फर्स्ट एड में किस तरीके से यूज़ होता है या फिर आप इनका किस, अ, किस लिए यूज़ करते हो, ये आपको यहाँ पे लिखना है। ओके, उसके बाद हम स्टार्ट कर रहे हैं first safety at home. Okay, हम सेफ्टी एट होम यानी घर में अपनी सुरक्षा किस तरीके से कर सकते हैं। So accidents at home usually happen on staircases, kitchen, bathrooms and where electric gadgets are used and when the floor is slippery. Okay, अब यहाँ पे देखिए कि एक्सीडेंट एट होम मतलब घर में एक्सीडेंट कहाँ कहाँ पे हो सकता है। देखिए, यूजुअली हैपन ऑन स्टेयरकेसेस, मतलब जब हम सीढ़ियों से चढ़ रहे तब, किचन में, बाथरूम में, एंड वेयर इलेक्ट्रिक गैजेट्स, जहाँ पे इलेक्ट्रिक गैजेट्स लगे होते हैं वहाँ पे एक्सीडेंट होने की संभावना ज़्यादा होती है। Are used and when the floor is slippery, अगर फ्लोर स्लिपरी है तो वहाँ पे भी आपका एक्सीडेंट हो सकता है। ओके, मतलब इतनी जगह यहाँ पे बताई गई कि, अ, यहाँ पे एक्सीडेंट हो सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया है किचन। ओके, तो किचन की तरफ चलते हैं। In the kitchen you may get cuts and wounds while working with the sharp knives and scissors. अभी किचन में देखिए कि किचन में सब्जियाँ काटने का काम होता है। ओके, तो वहाँ पे चाकू है या फिर, अ, कोई दूसरे जो, अ, टूल्स होते हैं। You may get cuts, मतलब वहाँ कट्स लग सकते हैं।
ब्लीडिंग हो सकती है, wounds while working with sharp knives and scissors. Okay, कैंची या फिर burns can happen when you are careless, या फिर आग लग सकती है। ओके, किचन में, किचन में खाना पकाने का काम चलता है, वहाँ पे गैस होती है। So burns can happen when you are careless in handling steam. Okay, मतलब आपने सही तरीके से उसको हैंडल नहीं किया है तो आग भी लग सकती है। ओके, तो इससे भी बचना है। Then water और oil while cooking, using matchstick carelessly also causes burn. Okay, मतलब वाटर और ऑयल भी आपको अच्छे से वहाँ पे यूज़ करना है। Then while cooking using matchstick carelessly, अगर मैचस्टिक को भी आप केयरलेसली हैंडल करोगे तो वहाँ पे भी आग लग सकती है, ये भी बात ध्यान में रखनी है। ओके, मतलब मैचस्टिक भी आपको इजीली सेफली आपको उसका यूज़ करना है। मतलब किचन में इस तरीके से ये जो बताया गया है ये सभी वहाँ पे आपको फॉलो करना पड़ सकता है। ओके, इनका सामना करना पड़ सकता है। So rules for safety, kitchen में किस तरीके से हम सेफ रह सकते हैं। So first, do not be careless with knives और शार्प ऑब्जेक्ट। मतलब किचन में जो शार्प ऑब्जेक्ट होते हैं, चाहे वो नाइफ, नाइव्स हो, सीजर्स हो या any sharp object in this kitchen, so do not be careless. तो आपको उसको केयरलेस नहीं करना है। Okay, do not be careless with matchstick while lighting something. Okay, matchstick का जब हम यूज़ कर रहे हैं तो मैचस्टिक का यूज़ जब भी आप करोगे तो आपको केयरफुली उसका यूज़ करना है। उसको जलाते समय भी आपको, अ, केयरफुली उसको जलाना है। Keep the matchstick away from any item which will catch fire easily. मतलब मैचस्टिक को आपको इतनी दूरी पे रखना है कि जहाँ पे, अ, जो, अ, फायर है, जो आग है, वो इजीली वहाँ पे कैच ना हो सके। मतलब गैस के बहुत ही दूर आपको उस मैचस्टिक को रखना पड़ेगा। ओके, कि, अ, वहाँ पे जल्दी आग ना पकड़े। ओके, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। Turn off the gas stove when not in use. Okay, मतलब कि आपको जब गैस का यूज़ नहीं है, turn off the gas stove when not in use. Okay, खाना बन गया, सब हो गया, तो आपको गैस की जो वॉल है वो आपको टर्न ऑफ करनी है। ओके, वो आपको टर्न ऑफ करनी है। Do not try to work alone in the kitchen. अकेले किचन में वर्क नहीं करना चाहिए। Okay, do not try to work alone in the kitchen. जब आप अकेले हो तो किचन में ज़्यादा वर्क आपको नहीं करना चाहिए।
Wear cotton clothes while standing near the stove. Okay, wear cotton clothes while standing near the stove मतलब जब भी हम खाना बना रहे हैं तो कपड़े कॉटन के होने चाहिए। ओके, पिछले पीरियड में भी, लास्ट चैप्टर में भी मैंने आपको बताया था कि wear cotton clothes while standing near the stove. जब भी हम खाना पका रहे हैं तो हमारे कपड़े कॉटन के होने चाहिए, ना ही नायलॉन, टेरिलीन, टेरी, आ, अलग जो होते हैं सिल्क के, वो कपड़े नहीं होने चाहिए, वो आग जल्दी पकड़ते हैं। ओके, तो ये बात भी हमें ध्यान में रखनी है। उसके बाद है slips and trips. Okay, slips and trips. One easily trips over an object such as a mat और toy laying on the floor. Okay, अभी आप ऊपर भी देख सकते हो, do not use knives और sharp object. A slippery floor in the bathroom can cause a fall. मतलब जहाँ पे आप स्लिप्स हो सकते हो, बाथरूम है या फिर स्लिपरी फ्लोर है, वहाँ पे आप स्लिप हो सकते हो। So one easily trips over an object such as mat और toy laying on the floor, या फिर मैट से आपका पैर फिसल सकता है। A slippery floor in the bathroom can cause a fall. Okay, मतलब बाथरूम का जो फ्लोर है वो भी अगर स्लिपरी है तो आप वहाँ पे गिर सकते हैं। Falls can also take a place along the staircase. A fall from a height like rooftops or, uh, or balcony breaks bones and crack or break in our bones due to a fall results in a fracture. Okay, मतलब a fall from a height like rooftop, rooftop से और बालकनी से आप अगर ब्रेक्स हो जाते हैं तो आपके बोन्स क्रैक हो सकते हैं। क्रैक और break in our bones due to fall results in a fracture. Okay, तो यहाँ पे इस तरीके से आपको फ्रैक्चर लग सकता है। रूल्स फॉर सेफ्टी में अगर स्लिप्स एंड ट्रिप्स में अगर देखना है, so do not leave toy toys carelessly on the floor after playing. Okay, मतलब जब भी जब भी आप खेल रहे हैं तो आपके टॉय जो है, ओके, टॉय आपको अच्छे से रखने हैं, जहाँ उसकी जगह बनाई गई है वहीं पे आपको अपने खेल खिलौने रखने हैं। On the floor after playing. Okay, खेलने के बाद आपके टॉय जो है वो आपको सही जगह पे रखने हैं। Do not climb on any furniture which does not balance well. Okay, do not climb on any furniture which does not balance well. मतलब कि फर्नीचर जो होता है, फर्नीचर सही जगह पे रखना है okay do not climb then do not jump and skip steps on the staircases okay मतलब सीढ़ियों से आपको कूदना नहीं है। किसी स्टेप्स को आपको स्किप नहीं करना है। मतलब एक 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 सीढ़ी आपको चढ़ते जाना है। Do not skip the steps okay keep up the keep the bathroom floors dry when not in use okay जब यूज़ बाथरूम यूज़ में नहीं है तो आपको उस बाथरूम को ड्राई भी करना चाहिए ओके अगर आप ड्राई नहीं करोगे तो ये स्लिपरी हो जाएगा ओके ये भी बात हमें ध्यान में रखनी है। तो आज के लिए इतना ही। डेंजर्स ऑफ़ इलेक्ट्रिसिटी हम नेक्स्ट पीरियड में देखेंगे ओके तो आज के लिए इतना ही। Good bye take care.